लाइन सेक्मेंट, साइड एंड अंगल अगर हम पेपर पर एक डॉट बनाते हैं तो उसे कहते हैं पॉइंट, यह है पॉइंट M पॉइंट से बनती है लाइन, यह है लाइन L लाइन को ना तो स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना ही एंडिंग पॉइंट इसलिए हम एरो हेड्स बनाते हैं अब इसे देखिए, इसे तो दोनों ओर से end point है, हमने पड़ा इसे कहते है line, इसे कहते है ray, अब ये क्या है, line को कोई ending point नहीं, ray को one ending point होता है, लेकिन इसे तो दोनों ending points है, two ending points से समझता है, इसकी लंबाई निश्शित, मतलब fixed है, ऐसे shape जिसे two end points है, एक starting का और दूसरा end का, इसे कहते है line segment, अगर हम इस point को नाम देंगे P और इसे Q, तो इस line segment का नाम लिखेंगे, line segment PQ, इसकी विशेश्टा ये है, कि हम इसकी लंबाई नाम सकते हैं, और वो कैसे करेंगे, scale से, very good, सिर्फ यही नहीं, हमें जितनी length, यानि लंबाई का line segment चाहिए, वो भी हम scale का use करके बना सकते हैं, चलिए, अब आगे बढ़ते हुए सीखते हैं, side क्या होती है, जैसे हमने सीखा, कि dots जुड़ते जाते हैं, और बनती है line, वैसे ही line segment जुड़ते गई, तो बनता है shape, इस shape की ये boundary है, क्या हम इतने part को line segment कह सकते हैं, हाँ, ये एक line segment है, जब कोई line segment किसी shape की boundary तै करती है, तो उसे कहते है side, क्या कहते है, a side, इस तरह से ये भी side है, और ये भी, और ये भी, तो इस shape में कितनी sides है, 1, 2, 3, and 4, very good, अब यहाँ देखिए, अगर line segments एक दूसरे से ऐसे जुड़ेंगे, तो कोई shape नहीं बनता, लेकिन अगर ये थोड़े turn होते हैं, मतलब मुरते हैं, तो shape ज़रूर बनता है, सवाल ये है, कि किसी line segment को कितना मुरना चाहिए, ये हमें पता चलता है, angle से, मतलब, दो line segments जब जूड़ती है, तो उनके बीच बनता है, एक angle, इसे corner भी कहा जा सकता है, तो बताईए, यहाँ कितने angles है, 1, 2, and 3, very good, एक और मज़े की बात ये है, कि जब दो line segments एक दूसरे के साथ L फॉर्म करते हैं, जैसे ये rod और ये rope, तो ऐसे angle को कहते है, right angle, angle अगर इससे छोटा हो, जैसे ये, या ये, तो उसे कहते है, small angle या acute angle, और अगर कोई angle इससे बड़ा हो तो, तो इससे कहेंगे big angle या obtuse angle, तो इस पाट में हमने क्या सीखा, a line segment have two ending points, line segments form side of a shape, when line segments join together, they form an angle, angle could be right angle, small angle और big angle, very good, लर्न फटाफट के अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे माच्स के कुछ और इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स, की is कापशो झाट की सिर्ण टॉपिक्स .